क्या नाम है आपका सर?
YP Singh.
YP Singh ji. ये बताइए, यहाँ पे माहौल किसका चल रहा है, किसकी हवा दिख रही है?
अब देखिए, ऐसा है कि बनारस में कहीं आपको विचार नहीं करना है, बस एक विचार करिए कि यहाँ पे मोदी जी हैं और योगी जी हैं, इसके अलावा किसी का कोई नाम भी नहीं जानता है। अगर आप ठीक से बात करिए शहर में तो आपको अखिलेश जी का नाम भी कोई लेने वाला नहीं मिलेगा आपको।
अच्छा, ये रैलियों में फिर भीड़ कहाँ से आ जा रही है?
अब देखिए, भीड़ का मामला यह है कि बहुत से वोटर ऐसे होते हैं जो साइलेंट हैं। योगी और मोदी जी के जो पढ़े लिखे लोग हैं वो घरों में बैठे हैं। अखिलेश जी के आदमी डंडा लेकर के आ गए हैं, वो ट्रक पे लाद के लाए जा रहे हैं, दूसरे ज़िले से लाए जा रहे हैं। आप सबसे बड़ा प्रश्न सोचिए कि इनकी सरकार में, हम लोग पूर्वांचल के रहने वाले हैं, आप गोरखपुर का नाम लीजिए, मऊ का नाम लीजिए, गाजीपुर का नाम लीजिए, चंदौली का नाम लीजिए, भदोही का नाम लीजिए, ये सारे ज़िलों को केवल गुंडों के नाम से जाना जाता था। अगर आपको कहीं कोई काम कराना है, मैं गाजीपुर में रहता था, मैं नौकरी करता था, मैं रिटायर्ड पर्सन हूँ। गाजीपुर में जब बिजली नहीं आती थी तो वहीं पर जो है मुख्तार अंसारी रहते थे, उनके भाई सांसद थे। आपको कुछ नहीं करना, आपको करना क्या है कि भैया जी को जेल में रहते थे, उनको फ़ोन करिए कि बिजली नहीं आ रही है, और अगर भैया जी ने कह दिया इंजीनियर से तो वो तत्काल प्रभाव से गाजीपुर में बिजली आने लगती थी, पड़ोस में कहीं नहीं आती थी। मीन्स के सरकार जो चलाने वाले लोग थे वो यही गुंडे बदमाश थे। आपको कहीं कुछ नहीं करना। अगर आप बाहर चले जाइए उस समय और आप किसी व्यक्ति से कह दीजिए कि मैं गाजीपुर का रहने वाला हूँ या मैं गाजीपुर में सर्विस करता हूँ, तो तुरंत ये नहीं पूछते थे कि वहाँ पर डीएम कौन है, कलेक्टर कौन है, लोग क्या है, नेता कौन है। पूछते थे अच्छा अच्छा वो मुख्तार अंसारी के ज़िले के आप रहने वाले हैं। आप कहीं भी किसी भी जिला में जाइए, आपको यही सुनने के लिए मिलता था। पूर्वांचल में यही था। आप बनारस में रह रही हैं, आप बनारस में आई हैं, देख लीजिए बनारस का। जब पहली बार मोदी जी यहाँ पे आए थे, उन्होंने जब यहाँ माला पहनाया था और 7 साल बाद पूरे शहर में जो बिजली का तार था, आप बनारस शहर की बात करिए, पूरे शहर में जो बिजली का तार था वो सारा अंडरग्राउंड हो गया। कहीं पर आपको तार अब धीरे धीरे दिखाई नहीं देगा।
अच्छा, akhilesh yadav 300 यूनिट फ्री देने की बात कर रहे हैं बिजली, तो उसका असर दिखेगा क्या इधर?
आप इस बात को इस तरह से समझिए, जैसा योगी जी भी कहते हैं और हम लोग भी कह रहे हैं, जहाँ पे बिजली आती ही नहीं थी, इन्वर्टर की इतनी ज़्यादा बिक्री थी, बनारस में इन्वर्टर बेचने वालों की इतनी ज़्यादा दुकानें थीं और सारी दुकानें आज बिजली आने की वजह से सारी दुकानें बंद हो गई। क्यों? क्योंकि एक्स्ट्रा खर्चा होता था ना, हमें इन्वर्टर लगाना पड़ता था, 4 साल बाद हमको बैटरी बदलनी पड़ती थी, ये सारी चीज़ें बंद हो गई।
अच्छा, दीदी आई थी, दीदी बोल के गई है कि खेला होगा और खदेड़ा भी होगा बीजेपी का।
अच्छा, आप इस बात को समझिए कि जिस भाषा का वो प्रयोग कर रही हैं वहाँ पे नक्सलवादी सरकार है। आप वहाँ पर देखिए कि जब चुनाव जीत गई दीदी आपकी, जब चुनाव जीत गई, वहाँ पर कितने लोगों को मारा गया, कितने लोगों की हत्या की गई, रेप किया गया, घरों में घुस घुस करके लोगों को मारा गया। यहाँ पे चुनाव हो जाएगा, चुनाव खत्म हो जाएगा, कहीं योगी जी की सरकार भी बन जाएगी। आप विश्वास करिए, कोई किसी के प्रति कोई दुर्भावना भी नहीं व्यक्त करेगा, कोई कि अपना चुनाव हो गया, योगी जी बन गए, मुख्यमंत्री बन गए और शांति आ गई। बल्कि वो उन गुंडों के लिए समस्या खड़ी हो जाएगी कि वो जमानत तोड़वा करके जेल के अंदर भागना शुरू करेंगे कि निकलो नहीं तो योगी आ गया। जिन लोगों ने इत्र के नाम पर पैसा चुरा के रखा था वो ये सोचने लगेंगे कि बुलडोजर आ रहा। अगर बुलडोजर गलती से उनको दिख गया तो आप ये बात समझिए कि वो तत्काल प्रभाव से वो भाग जाएंगे वहाँ से।
तो बुलडोजर चलता हुआ दिखेगा 10 मार्च को या साइकिल आगे निकल जाएगी?
तो नहीं, साइकिल के बारे में इसलिए नहीं कि आप तो मैदान में आप देखिए साइकिल का नामो निशान नहीं है। वो तो ज़बरदस्ती की बातें चल रही हैं कि हम ज़्यादा चिल्ला रहे हैं, हमारे लोग तो भाई चिल्लाने वाले नहीं ना, वो एकदम वोट देंगे। पहले इसलिए इनकी सरकार बसपा और सपा की सरकार इसलिए आती थी कि किसी को इस बात का विश्वास नहीं था कि भाजपा की सरकार आ भी सकती है। क्यों? क्योंकि जातिवादी राजनीति होती थी, कभी सपा कभी बसपा, कभी बसपा कभी सपा। लेकिन जो ही मोदी जी का आगमन हुआ, मोदी जी आपके प्रधानमंत्री बने, लोगों को इस बात का विश्वास हो गया कि नहीं इनको पटका जा सकता है।
आप क्या चुनाव होना है, मुद्दा क्या चल रहा है इधर?
मुद्दा यही है कि योगी जी की सरकार बहुत अच्छे से चली है 5 साल, लेकिन इधर कोरोना का जो 2 साल बीता है इसमें ज़रूर कुछ अव्यवस्थाएं रहीं, लेकिन यह पूरे विश्व के लिए एक पेंडेमिक था। तो ऐसे में जो रोज़गार की लोग बात कर रहे हैं, तो 2 साल सरकार का ये कोरोना में प्रबंधन में ही नुकसान हो गया। तो जो भी कामकाज और जो भी नौकरियों की भर्तियां रुकी हुई हैं, ये अगला टर्म जो आएगा पूरी उम्मीद है कि सरकार इसको आगे इन चीज़ों पर ध्यान देगी और जो भी युवाओं की शिकायतें हैं वो दूर होगी। एक तरफ युवाओं की शिकायतें भी भाजपा से है, लेकिन अपेक्षाएं भी भाजपा से ही है।
शिकायतें हैं तो क्या सत्ता परिवर्तन होगा क्या जो शिकायतें हैं उससे?
सत्ता परिवर्तन तब होता है जब युवाओं को यह समझ में आता कि नहीं, तुलनात्मक रूप से दूसरी सरकार बेहतर होने वाली है, क्योंकि सर युवाओं ने बसपा सरकार भी देखा है, अखिलेश जी का सरकार भी देखा है और भाजपा सरकार भी देखा है। तो इसी आधार पर मैं कह रहा हूँ कि शिकायतें भी यदि योगी जी से हैं तो अपेक्षाएं भी उन्हीं से हैं। आने वाले टर्म में जो भी कामकाज रुका हुआ है वो ज़रूर पूरा होगा, हम सबकी यही अपेक्षा है।
अच्छा, दीदी आई थी, दीदी बोल के गई हैं कि खेला होगा यूपी में,
खेला तो वो खुद उन्होंने खुद किया, बंगाल में जो हिंदुओं का नरसंहार किया, यह जनता यहाँ की भूलने वाली नहीं है। और किस तरह वहाँ से
तो इसी का बदला लिया है क्या बीजेपी ने? वो कह रही है योगी जी ने अपने गुंडे भेज दिए थे।
योगी जी ने गुंडे भेज दिए थे, वो बंगाल में वो क्या कर रहे थे उनको खुद समझना चाहिए। जो भी अगर कोई अराजक तत्व किसी भीड़ में चले गए हैं तो वो उसका सारी जिम्मेदारी सरकार पर डाल देना उचित नहीं लग रहा।
बीजेपी डर गई थी क्या दीदी के आने से यूपी में, banaras में?
यहाँ कोई डरने वाला नहीं है। यूपी में खुद ही सरकार डर जाएगी ऐसा संभव नहीं है। योगी जी से तो खुद गुंडे माफिया सभी डरते हैं।
10 मार्च का इंतजार कर रहे हैं अखिलेश यादव कि बाबा को घर वापस भेजना है, मठ में जा रहे हैं बाबा।
वो अगले टर्म में भी इंतजार करते रह जाएंगे। उनको अब 2027 की तैयारी करनी चाहिए। 2027 की तैयारी करें वो, क्योंकि इस टर्म में भी योगी जी प्रचंड बहुमत के साथ आ रहे हैं।
दीदी आई थी, दीदी ने बहुत सारे आरोप लगाए हैं बीजेपी पे कि योगी जी ने अपने गुंडे भेज दिए थे, उनके साथ बदसलूकी हुई है, ममता दीदी कह रही है।
खिसियाई बिल्ली खंबा नोचे, खिसियाई बिल्ली खंबा नोचे, ये कहावत लागू होती है इस पर। आप देख रहे हैं यहाँ पर एक भी आपको ऐसा तत्व नहीं दिखेगा। और उन विषयों को छोड़ दीजिए, अब विषय है कि विजय विजय और विजय।
किसकी विजय होती थी?
पूर्ण रूप से जो आज सरकार चल रही है और आगे आने वाले समय में भी यही सरकार हम सबके बीच में अच्छे बहुमत से आने वाली है। और अधिक न कहते हुए सब लोगों की शुभकामनाएं आपके प्रेस के साथ में भी है। और जो आपने दीदी की बात किया वो अपना काम अपने आप उनका करते रहे।
अच्छा, दीदी बोल रही है खेला होने वाला है उत्तर प्रदेश में भी, जैसे बंगाल में हुआ।
बंगाल में जो खेला हुआ था हो चुका, अब वह खेला यूपी में नहीं चलेगा। यूपी में बाबा बाबा। धन्यवाद, मुझे अब जाना भी है। हाँ।
क्या नाम है आपका?
हेलो महादेव।
बस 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 बस। क्या नाम है आपका?
सुशील कुमार राय।
सुशील कुमार राय जी, ये बताइए, अखिलेश यादव भी आए हैं, दीदी भी आए हैं, मोदी जी भी आए हैं, क्या लग रहा है किसका पलड़ा भारी दिख रहा है? भीड़ तो सब में दिख रही है।
मोदी जी का पल्ला भारी है। मोदी जी फिर सरकार पूर्व बहुमत से बनाएंगे। आपको ये भीड़ तो सब में दिखेगी, ममता भी आई थी उसमें भीड़ थी, लेकिन भाजपा की सरकार पूर्ण बहुमत में आ रही है। फिर
अच्छा, दीदी कह रही है खेला होगा और खदेड़ा भी होगा बीजेपी का।
नहीं नहीं, जो हारता है उसी तरह कहता है कि खेला होगा। पूर्ण बहुमत में हमारी सरकार आ रही है, सब लोग कहने दीजिए सब।
और अखिलेश यादव कह रहे हैं वो आ रहे हैं 400 सीट लेके पूरी।
नहीं नहीं, कहने की बात है, आपको 10 तारीख को पता चल जाएगा किसकी सरकार बन रही है।
ठीक है, 10 तारीख को। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सुशील सिंह है।
सुशील सिंह जी, ये बताइए, दीदी कह के गई है कि इस बार बड़ा खेला होने वाला है यूपी में और बीजेपी को खदेड़ने वाली है जनता।
जी जी, खेला तो होने वाला है, लेकिन ऐसा खेला होगा जो दीदी वहाँ खेला खेल रही थी ना, वो खून खराबा वाला, वो वाला खेला नहीं होगा। यहाँ जीत का खेला हो रहा है और जिसमें योगी जी और मोदी जीत रहे हैं।
अब वो तो कह रही है कि योगी जी ने अपने सारे गुंडे भेज दिए थे, उनको गालियां दी गई है, धक्का मुक्की हुई है, काले झंडे दिखाए गए हैं।
जय श्री राम का नारा लगाना और भारत माता की जय कहना अगर गाली है तो हम लोग ये गाली बार बार देंगे और सबको देंगे। जिसको अगर जय श्री राम कहना और भारत माता की जय कहना अगर गाली लगता है उसको मैं क्या कर सकता हूँ।
वो तो कह रही है कि जय श्री राम से मैं चिढ़ती नहीं हूँ।
जी
दीदी भी कह रही है कि जय श्री राम से मैं चिढ़ती नहीं हूँ और मंत्र जाप भी किया है।
हाँ जी बिल्कुल, जय श्री राम से वो चिढ़ती नहीं। बहुत सारे वीडियो हैं जिसपे लोग उनको जय श्री राम कहने पर उनको लोगों को भगा रहे हैं, कह रहे हैं कि जय श्री राम आप बोलेंगे तो इसके बाद आपका क्या, मैं सरकार मेरी आ जाएगी तो आपके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी। तो इसी से निष्कर्ष निकलता है कि जय श्री राम से वो चिढ़ती हैं कि नहीं चिढ़ती हैं।
अच्छा, ये काशी में मुद्दा क्या है जनता का? 7 तारीख को चुनाव है।
देखिए, काशी में जो मुद्दे थे नरेंद्र मोदी जी ने उसको अच्छी तरह से देखा है और समझा है। मेन मुद्दा किसी भी जनता का होता है सड़क, कानून व्यवस्था, बिजली और यहाँ पे जो भी लोकल लेवल पे सुविधाएं हैं या सड़क है वो होते हैं। और यहाँ पर मोदी जी ने आप देखेंगे बनारस या बनारस की छोड़ दिया जाए किसी भी ज़िले से जुड़ती हुई चारों तरफ 4 लेन रोड्स बन रही हैं। इसके अलावा आप देखेंगे सीवर लाइन की जो यहाँ पे सुविधा थी वो बन रही है। बनारस जो है काशी विश्वनाथ मंदिर के लिए फेमस है, जो कि भव्य और दिव्य बना हुआ है। कोई भी बनारसी,
अखिलेश कह रहे हैं कि जनता बदलाव चाहती है, बहुत उब गई है इस सरकार।
हाँ बिल्कुल जनता बदलाव तो चाहती है, लेकिन वो बदलाव चाहती है कि ये सरकार पहले जितनी भी संख्या लेके आई थी उससे ज़्यादा लेके आएगी। जो अखिलेश यादव हैं वो सपना देख रहे हैं कि मैं 400 प्लस लेके आऊँगा, वो तो कहने को 500 भी ला सकते हैं, लेकिन सपने में ला सकते हैं। मुंगेरी लाल के सपने सपने ही रह जाएंगे।
क्या नाम है आपका?
धन्यवाद।
शिव कुमार कनौजिया।
शिव कुमार कन्नौजिया जी, ये बताइए चुनाव है आपके यहाँ 7 तारीख को और अभी धड़ाधड़ रैलियां, जनसभाएं, रोड शो हो रहा है, तो कौन मजबूत दिख रहा है इधर?
हमारा तो बस एक ही नारा है, जय श्री राम, जय श्री राम। जो विश्वनाथ मंदिर का भव्य उद्घाटन कर सकते हैं, वो देश को बदल सकते हैं, वो हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं। और योगी जी का सब बहुत बड़ा सपना है कि वो हमारे देश के प्रमुख सचिव नेता है, एक जैसे युवा नेता हैं, वो हम लोग का सपोर्ट करते हैं।
अखिलेश यादव तो कह रहे हैं इस बार हम आ रहे हैं, जनता मुझे लेके आ रही है।
अखिलेश यादव बस सपना ही देखते रहे हैं, लेकिन हमारी बीजेपी भारतीय जनता पार्टी मजबूत गढ़ है जी।